हेलो एवरीबॉडी, मैं Rimi's Garden से रिमी बात कर रही हूँ। आप जानते हैं अभी बंगाल की खाड़ी में साइक्लोन आया हुआ है, चक्रवाती तूफान एम्फन आया हुआ है। ठीक है, यह बंगाल और उड़ीसा में है, लेकिन इसका असर झारखंड में भी है। अभी दिन में ही शाम जैसा हो गया है, अंधेरा छा गया है और इस बीच घोंसले से एक चिड़िया का छोटा सा बच्चा गिर गया है। मुझे बिल्कुल नहीं पता इसे कैसे बचाना है। बच्चों ने मुझे बताया कि ऐसा हुआ है। ये आप देखिए, यहाँ पे शायद इसका घोंसला था, यहीं से यह छोटा सा बच्चा, चिड़िया की बच्ची, ये गिरी है इस जूनिप्रस के गमले में। और फिलहाल तो हमने इसे उठा लिया है। बच्चों ने इसकी चोंच पर पानी डाला तो हरकत को महसूस किया, जिससे ऐसा लगा कि शायद ये जिंदा है और इसे बचाया जा सकता है। अभी इस कंडीशन में इसे बचाने के लिए जो मैं कर सकती हूँ, मैंने इसे फल सब्जियों के कैरेट में रखना सही समझा है ताकि बिल्ली से भी इसे बचाया जा सके। और मेरे पास घोंसले हैं जो चिड़िया छोड़ के उड़ जाती हैं, खाली पड़े हुए घोंसले, उसमें मैं इसे शिफ्ट करने की कोशिश करती हूँ। This is the first time for me. मैंने पहले कभी भी चिड़िया के इतने छोटे बच्चे को नहीं छुआ है। मुझे डर लग रहा है और इसलिए मैंने ग्लव्स पहन रखा है। आप देखिए, ये बिल्कुल जिंदा है, पूरी तरह से इसमें जान है और हमें इस नन्ही जान को बचाना है। आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कीजिए। जितना ज़्यादा शेयर करेंगे आप, उतने ज़्यादा लोग इसे देखेंगे। और अगर आप में से किसी को भी आइडिया है कि इतने छोटे चिड़िया के बच्चे को किस तरीके से बचाया जा सकता है, इसे क्या खिलाया जाए, कैसे रखा जाए, तो आप प्रेसियस कमेंट्स आपके चाहिए मुझे। प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कीजिए। आपने अगर पहले ऐसा कुछ किया है और आप हेल्प कर सकते हैं तो प्लीज़ हमें बताइए कि इसकी कैसे हेल्प करनी है। मेरी माँ ने मुझे बताया है कि आप छोटे कमज़ोर बच्चों को रुई के कॉटन के फाहे से दूध पिला सकते हैं। अब मुझे नहीं पता उन्हें आइडिया है कि नहीं कि मेरे पास जो छोटा सा बच्चा है वो किसका बच्चा है, but she has suggested me कि आप उसे दूध पिला सकते हैं कॉटन से, थोड़ा थोड़ा करके उसके मुंह में डाल सकते हैं। मैं वो ही कोशिश कर रही हूँ, शायद ये बच जाए। ना तो इसके पंख हो गए हैं पूरी तरह से, ना ही इसकी अभी आँख खुली है। मुझे नहीं पता इसे क्या खिलाना है। फ़िलहाल मैं कोशिश कर रही हूँ चावल के कुछ दाने खिलाने की, क्योंकि पानी तो ऑलरेडी बच्चों ने इसके मुंह में डाल दिया है, इसकी बॉडी भी गीली हो गई है। फ़िलहाल इसका सूखा रहना ज़्यादा ज़रूरी है। वैसे तो झारखंड में कई तरह की चिड़ियाँ मिलती हैं, लेकिन ये शायद मैना का बच्चा है। आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप इसको पहचान सकते हैं तो प्लीज़ बताइए इसे क्या खिलाया जा सकता है, बताइए, हेल्प कीजिए, एक रेस्क्यू मिशन में जुड़ जाइए। हम इस बच्चे को बिल्कुल बचाना चाह रहे हैं, दिल से बचाना चाह रहे हैं और हम डे टू डे इसकी अपडेट भी आपको वीडियो में देते रहेंगे। और मैं कोशिश कर रही हूँ इसे खिलाने की, चावल के दाने के लिए बिल्कुल भी मुंह नहीं खोल रहा है।
गेस व्हाट, मैंने चिड़िया के बच्चे के लिए रोटी बनाई है जिसे दूध में डिप करा है और अब इसे मैश कर रही हूँ। मैं चिड़िया के बच्चे को दूध रोटी खिलाने जा रही हूँ। ऑनेस्टली मुझे थोड़ी देर में इससे अटैचमेंट हो गई है और मैं लाइक अ रियल किड इससे ह्यूमन किड की तरह इसे चम्मच से, चम्मच से शायद मुश्किल होगा, मैं चम्मच की डंडी से उसे खिलाकर देखती हूँ। आप भी देखिए कैसे खिलाती हूँ। आह, ये अपना मुंह खोल रही है, इसकी चोंच खोल रही है। माय गॉड, कितना खूबसूरत नज़ारा है। ओह, शायद इसे लग रहा है इसकी मम्मी आई है और इसे खाना खिला रही है। हाँ, ये सब खा रही है, ये खा सकती है। शी इज ईटिंग, वो खा रही है। आप सब अगर इसे जिंदा देखना चाहते हैं, इसे ग्रोन अप होता हुआ देखना चाहते हैं, इसकी डे बाय डे की डेवलपमेंट देखना चाहते हैं, कैसे इसके पंख आते हैं और कैसे ये एक बड़ी चिड़िया बनकर, इंडिविजुअल चिड़िया बनकर उड़ जाती है, तो प्लीज़ हमें कमेंट कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस, इस वीडियो को पहुंचाइए। मैं श्योर हूँ कि बच्चे इसे ज़रूर पसंद करेंगे और आप भी कभी मौका मिले तो किसी की मदद करने से बिल्कुल भी मत चूकिए, क्योंकि यहाँ जो आप मदद कर रहे हैं इस हेल्प के लिए आपको कोई पैसे नहीं देने हैं, बस आपको वीडियो को शेयर करना है ताकि जा-, वो काबिल लोग, वो लायक लोग जिन्होंने पहले कभी ऐसा किया है वो हमें कमेंट कर सकें, सजेस्ट कर सकें। आपके भी प्रेसियस सजेशन का मुझे इंतज़ार है। मुझे लगता है कि शायद इसका घर बदलने की ज़रूरत है। मैंने आनन फानन में ये, अ, बकेट इस्तेमाल किया है, इसे शायद एक साफ़ सुथरे घर की ज़रूरत है। मैं इसके लिए नए घर का इंतज़ाम करती हूँ। आप बताएं, सजेस्ट करें कि मुझे और क्या करना है। Thank you for watching.